हेलो दोस्तों, आज डिसकस करेंगे एक जोमेट्री का क्वेस्चन, जो JE 2006 का पार्ट था, पहले क्वेस्चन पढ़ लेते हैं, हमें दिया है एक आईसॉसलेस ट्राइंगल, जिसका एक एंगल है 120 डिग्रीज, और इस ट्राइंगल के इन सर्कल का रेडियस है रूट 3, और इसके बराबर, अब ट्राइंगल के इन सेंटर को मार्ग करते हैं, और नाम देते हैं O, नेक्स टेप में O से BC पर परपेंडिकुलर ड्रॉट करते हैं OX, जिसकी लेंध होगी ट्राइंगल के गिवन इन रेडियस माने रूट 3 के बराबर, और O से AB पर पर परपेंडिकुल ड्रॉट करते हैं O, जिसकी भी लेंध होगी ट्राइंगल के गिवन इन रेडियस माने रूट 3 के बराबर, अब O को जोइन कर देते हैं, दोस्तों क्यूंकि ट्राइंगल ABC पॉइंट A के अब आउट लेफ्ट और राइट में सिमित्रिक है, लाइन OX एक स्टेट लाइन ब O, अब O, Y की वैल्यू डाली रूट 3 और सिंप्लिफाई किया, तो O, A की वैल्यू बनी 2, नेक्स्ट टैप में ट्राइंगल BAX में हम लेख सकते हैं, 1030 डिग्रीज is equal to AX over BX, 1030 डिग्रीज को पुट किया 1 over root 3 और AX को लिखा O, A plus O, X, तो एक्वेशन बनी 1 over root 3 is equal to O, A plus O O, X over BX, अब OA है 2 और O, X है root 3, तो BX की वैल्यू बनी 3 plus 2 root 3, अब हम लेख सकते हैं, area triangle ABC is equal to half into BC into AX, अब half into BC बनेगा BX और AX बनेगा OA plus OX, माने area बना BX into bracket OA plus OX, BX को पुट किया 3 plus 2 root 3, OA को पुट किया 2 और OX को पुट किया root 3, तो triangle ABC का area बना 12 plus 7 root 3, और यही हमारा answer है, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई, like और subscribe जरूर करें, मिलते हैं next वीडियो में, धन्यवाद!